हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों एक्टरसिस की स्किन केर रुटीन के बारे में तो आपने कई बार सुना होगा या पढ़ा होगा वही अभी भी लोग यही सोचते हैं कि स्किन केर गुंबिंग ये सब लड़कियों के काम हैं ये सब तो सिर्फ लड़किया ही करती हैं लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है लड़के भी अपनी स्किन का ख्याल रखना पसंद करते हैं वहीं अगर बात तर ग्लेमर की दुनिया की करें तो ये और भी जरूरी हो जाता है इसलिए आज हम आपको एक ऐसे एक्टर के बारे में बताएंगे जिन्होंने दिल्ली से निकल कर सपनों की नगरी में अपना पैर जमाया है दोस्तों हम बात कर रहे हैं यंग और डैशिंग एक्टर जितिन गुलाठी की फईदवात के रहने वाले जितिन गुलाठी दिल्ली में पैदा हुए उनके पापा जगदीश गुलाठी इंडियन नेवी के रिटायर्ट आफिसर है दोस्तों जितिन हमेशा से ही बॉलिवूड एक्टर बनना चाहते थे लेकिन जिन्दगी ने उन्हें कई इंतहान ले यानि कि जिन्दगी से उन्होंने बहुत कुछ सीखा भी है जितिन पहले नौड़ा और फिर दिल्ली के NCBC बैंक में पॉस्टेट रहे फिर सा साल 2008 में उनका ट्रांसफर मुंबई में हो गया बस वे क्या था मुंबई पहुचते ही जितिन ने अपने सपनों को जीना शुरू कर दिया जितिन ने बैरी जॉन पैजल अलकाजी और अमल अलाना जैसे एक्टर से एक्टिंग के टिप्स लेने शुरू कर दिया इसके बाद साल 2009 में जीतिन ने बतोर मॉडल मुंबई में अपना सफर शुरू किया तो चलिए अब आपको जीतिन के स्किन केर रूटीन के बारे में भी बता देते हैं जिसका जीतिन खास ख्याल रगते हैं दोस्तों अपनी स्किन केर रूटीन को लेका जीतिन का कहना है उन्हें इस ब लोग आपसे बात करना शुरू कर देते हैं इसलिए सही स्किन के रूटीन अपनाना बहुत जरूरी है स्किन के रूटीन में कई चीज़े शामिल होती हैं जैसे चेहरे को दोना, मौशलाइस करना, संस्किन लगाना, संस्किन का लगातार यूज़ करना और स्क्रब करना इनके बिना हैल्दी स्किन पाना नामुम्किन जैसी बात है दोस्तो जीतिन का कहना है, मॉडर्र और एक्चर्स को जाधार स्किन पर मेकप लगा कर रखना पढ़ता है, ऐसमें स्किन को हालधी रखना किसी चैलरंज से कम नहीं, लेकिन इस काम में पानि आपकी काफी मदद करता है, पानी आपके स्किन को ना सिप नमी देता है बलकि पानी पीने से बाड़ी के जहरी ले टॉक्सिंस भी बहार निकलते हैं इसलिए healthy स्किन पाने के लिए पानी पीना बहुत जरूरी है वहीं दोस्तों स्किन केर प्रोड़क्ट को लेकर जितिन बताते हैं कि इसके लिए आपको अपना स्किन टाइप पता होना चाहिए अब जैसे कि मेरी स्किन मिक्स है तो मैं वही स्किन केर प्रोड़क्ट खरीदता हूँ जो मेरी स्किन टाइप को सूट करें अगर आप बिना स्किन टाइप को समझे स्किन केर प्रोड़क्ट इस्तिमाल करेंगे तो इसके साइड इपैक भी हो सकते हैं साथ ही प्रोड़क्ट खरीदने से पहले थोड़ी रिसर्च करना जरूरी है ताकि ये पता किया जा सके कि कहीं इस प्रोड़क्ट में कोई ऐसी चीज तो नहीं जो हमारी स्किन को नुक्सान पहुचा सकती हूँ दोस्तो इतना ही नहीं जितन सिर्फ महेंगे प्रोड़क्ट पर ही यकीन नहीं करते हैं उनका मानना है इसकिन में हल्डी पेसन से बना उक्टन भी कई बार आपके लुक को निखा देता है जो कई बार महेंगे क्रिम से भी फाना मुश्किल होता है इसलिए आप स्किन टाइप के हिसाब से गहेलू उपायों को भी अपना सकते हैं दोस्तों अब तो आप समझी गए होंगे कि लड़के भी अपनी स्किन का पूरा खया रखते हैं और साथ ही इसके लिए महेंगे महेंगे प्रोड़क्त ही जरूरी नहीं दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें जरूरी बताएं